तो वेलकम डियर Students, मैं ajaz laddan फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं आपका अपना पसंदीदा YouTube चैनल brilliant knowledge में। तो यहां पे प्रश्न है गैर सरकारी संस्था, याद रहे गैर सरकारी संस्था किस प्रकार सेवा क्षेत्र के विकास, विकास का मतलब तरक्की को सहयोग करता है, उदाहरण देकर लिखें। मतलब इस प्रश्न के उत्तर में हमें यह बताना है कि ये जो गैर सरकारी संस्था है ये सेवा क्षेत्र के विकास में, सेवा क्षेत्र को बढ़ाने में किस प्रकार सहयोग करता है, किस प्रकार मदद करता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं गैर सरकारी संस्था, संस्था तो समझ रहे हैं, जब कुछ लोग किसी उद्देश्य को लेकर के मिलकर के काम, काम करेंगे कुछ लोग, तो उसको हम लोग संस्था बोलते हैं। तो यहाँ पे है गैर सरकारी, मतलब गैर सरकारी मतलब जो सरकारी ना हो, वैसे संस्था जो सरकारी ना हो उसको गैर सरकारी संस्था कहेंगे। और यहाँ पे सेवा का मतलब होता है काम, यानी जब हम कोई काम करते हैं तो वही सेवा कहलाता है। कोई टीचर पढ़ाता है, पढ़ाने का काम करता है तो उसका सेवा पढ़ाना है। कोई डॉक्टर, कोई डॉक्टर मरीज को देखता है तो मरीजों को देखना उसका काम है, उसका सेवा है। तो ऐसे क्षेत्रों को हम सेवा क्षेत्र बोलेंगे। नहीं, ऐसा क्षेत्र, ऐसा एरिया जहां सेवा की बात हो, जहां काम की बात हो, जहां रोजगार की बात हो, उसको सेवा क्षेत्र बोलते हैं। तो यहाँ पे सेवा क्षेत्र का मतलब ऐसा क्षेत्र जहां रोजगार मिले, तो सेवा क्षेत्र के विकास मतलब रोजगार का विकास, यानी लोगों को रोजगार मिले, सेवा क्षेत्र का विकास हो, लोगों को खूब रोजगार मिले, इसमें गैर सरकारी संस्था किस प्रकार सहयोग करता है, मदद करता है। तो इस प्रश्न को मैं यहाँ पे दो पैराग्राफ में समझाने का प्रयास किया हूँ। पहला पैराग्राफ में तो आपको ये बताना है कि सरकार का बहुत सारा कार्य ऐसा है जो वो अकेले नहीं कर सकता है, तो इन कार्यों को करने के लिए कौन मदद करता है? गैर सरकारी संस्थान मदद करता है और बहुत सारे रोजगार के अवसर को उत्पन्न करता है, बहुत सारे रोजगार के अवसर को बनाने का काम करता है, लोगों को रोजगार दिलाने का काम करता है। और दूसरा पैराग्राफ में ये है कि ये स्वयं, ये जो गैर सरकारी संस्था है, ये स्वयं के प्रयासों से कुछ जॉब क्रिएट करते हैं, कुछ रोजगार क्रिएट करते हैं, कुछ रोजगार उत्पन्न करते हैं, जिससे लोगों को फायदा होता है। तो आइए पहला पैराग्राफ को यहाँ से देखते हैं। यहाँ उत्तर में है कुछ सेवा क्षेत्र, कुछ सेवा क्षेत्र इतना बड़ा होता है, यानी कुछ सेवा क्षेत्र काफी बड़ा होता है, जैसे शिक्षा का क्षेत्र, स्वास्थ्य का क्षेत्र, शिक्षा का जो क्षेत्र है वो काफी बड़ा है, इसमें सरकार भी कार्य करता है और प्राइवेट सेक्टर जो है वो भी कार्य करता है, यानी प्राइवेट स्कूल से भी होते हैं और सरकारी स्कूल्स भी होते हैं। उसी तरह स्वास्थ्य में जाएं, हेल्थ में जाएं तो सरकारी अस्पताल होता है, प्राइवेट अस्पताल होता है। तो कुछ क्षेत्र इतना बड़ा होता है कि सरकार इसे अकेला चलाने में सक्षम नहीं है। सक्षम का मतलब लायक होता है, तो सक्षम नहीं है मतलब चलाने के लायक नहीं है। ऐसे, ऐसे सेवा क्षेत्रों को चलाने के लिए सरकार गैर सरकारी संस्थाओं का सहायता लेती है। यानी कुछ सेवा क्षेत्र इतना बड़ा है कि सरकार इसको अकेले चला ही नहीं पाएगा और इन सेवा क्षेत्रों को चलाने के लिए सरकार गैर सरकारी संस्थाओं का क्या करता है, सहायता लेती है, मदद लेती है। अब मदद तो लेता है गैर सरकारी संस्थाओं का, अब गैर सरकारी संस्था क्या रोल अदा करता है उसको देखिए आगे। ऐसे में जब गैर सरकारी संस्था का सहायता लेता है तो ऐसे में गैर सरकारी संस्थाएँ सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों को, यानी सरकार के जो विभिन्न कार्यक्रम है वो जितने भी कार्य कर रहे हैं कार्यक्रम को चलाते हैं और रोजगार सृजन कर, सृजन का मतलब होता है उत्पन्न करना, पैदा करना, रोजगार का मतलब काम धंधा, तो रोजगार सृजन कर, काम धंधा उत्पन्न कर सेवा क्षेत्र के विकास में सहयोग करते हैं। स्पष्ट बात है, जब रोजगार का सृजन करेगा, रोजगार पैदा करेगा तो सेवा क्षेत्र बढ़ेगा, क्योंकि जहाँ लोगों, लोगों को काम धंधा मिले उसको सेवा क्षेत्र बोलेंगे। तो रोजगार बढ़ेगा, लोगों के रोजगार मिलने की संख्या बढ़ेगा तो सेवा क्षेत्र में भी बढ़ोतरी होगा, उसका भी विकास होगा। अब आगे देखिए, इसके अंतर्गत आने वाले प्रमुख क्षेत्र, कुछ उदाहरण देने जा रहे हैं। इसमें क्या-क्या आता है। बैंकिंग सेवा, दूर संचार सेवा जैसे टेलीविजन हुआ, रेडियो हुआ, मोबाइल हुआ, इंटरनेट हुआ, ये दूर संचार में आएगा। दूर संचार के माध्यम से हम, हम अपने बातों को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाते हैं। यातायात सेवा, इसमें पुल, रोड, रेलवे लाइन, यानी ऐसा सेवा जिससे हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं तो उसी को यातायात सेवा बोलते हैं, इसमें वो आ जाएगा आदि। तो आगे है कि इस प्रकार की सेवाएँ रोजगार सृजन करती है। तो ये जो सेवाएँ यहाँ से यहाँ तक आपको बोले हम, ये सेवाएं रोजगार सृजन करता है, रोजगार को पैदा करता है। तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में अभी आपने ये बताया कि सरकार के पास बहुत सारा ऐसा बड़ा-बड़ा, अ, सेवा क्षेत्र है जो वो अकेले नहीं चला सकता है, इसको चलाने के लिए जो है गैर सरकारी संस्था का सहयोग लेता है और ये जो गैर सरकारी संस्था है ये रोजगार का सृजन करता है और साथ में सेवा क्षेत्र का विकास करता है। अब दूसरा पैराग्राफ को देख लेते हैं। यहाँ दूसरा पैराग्राफ में कि सेवा क्षेत्र में कुछ रोजगार, कुछ काम धंधे गैर सरकारी संस्थाओं के स्वयं के प्रयासों से, स्वयं मतलब खुद के प्रयासों से, खुद के कोशिशों से सृजन होता है। सृजन का मतलब पैदा होता है। इसके अंतर्गत ब्यूटी पार्लर, ब्यूटी पार्लर किसी व्यक्ति द्वारा या किसी संस्थान के अपने प्रयास से होता है। बस सेवाएं, बहुत सारा संस्था ऐसे हैं जो बस सेवाएं प्रदान करते हैं। बैंकिंग सेवाएं, ये भी बैंकिंग सेवाएं जो है ये भी गैर सरकारी संस्थान यानी प्राइवेट क्षेत्र में भी बैंकिंग सेवाएं आते हैं। हालांकि कुछ बैंकिंग सेवाएं सरकारी में भी है लेकिन कुछ प्राइवेट में भी है, अर्थात गैर सरकारी भी है। तो हम इन्हीं आधार पर कह सकते हैं कि इस प्रकार गैर सरकारी संस्थाएं विभिन्न कार्यक्रमों को चलाकर सेवा क्षेत्र के विकास में सहयोग करता है, मदद करता है। तो यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। इस तरह का और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। धन्यवाद।